Hello everyone, welcome to Shweta Patwa's recipe. आज हम बनाएंगे ताज़े नारियल से टेस्टी लड्डू, जो कि बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनते हैं और मुंह में डालते से घुल जाते हैं। इसे बनाने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है और बहुत ही कम सामान में फटाफट से बनकर रेडी हो जाते हैं। यदि आपको यह रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर करें और न्यू है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए लड्डू बनाना शुरू करते हैं। हमने यहाँ पर लड्डू बनाने के लिए एक ताज़ा नारियल लिया है। इस नारियल का ब्राउन वाला पार्ट हम अलग कर देंगे। नारियल का ब्राउन वाला पार्ट हमने अलग कर लिया है और अब इस नारियल को छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेंगे और इन पीसेस को एक ग्राइंडिंग जार में डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से ग्राइंड कर लेंगे। नारियल को हमने अच्छी तरह से ग्राइंड कर लिया है और इसका मेज़रमेंट कर लेते हैं। तो मेज़रमेंट के लिए हमने यहाँ पर एक कप लिया है। इसका मेज़रमेंट करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि इसी के अनुसार हम इसमें बाकी के इंग्रेडिएंट्स लेंगे। तो ये हो गया एक कप। अब बचे हुए नारियल का और हम मेज़रमेंट कर लेते हैं। तो ये हो गया हमारा आधा कप, यानी कि टोटल यहाँ पर डेढ़ कप नारियल है। अब हमने गैस पर एक कढ़ाई रख दी है और इसमें इस नारियल को डाल देते हैं। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और लगातार चलाते हुए इसे लगभग सात से आठ मिनट तक रोस्ट कर लेंगे। इसे हमने सात से आठ मिनट तक रोस्ट कर लिया है। इसे इसी तरह से लगातार चलाते हुए रोस्ट करना है, छोड़ना नहीं है, नहीं तो इसका कलर जो है वो डार्क हो जाएगा। अब इसमें आधा कप चीनी डाल देते हैं। चीनी को मिक्स कर देंगे और अब हम इसमें डालेंगे आधा कप दूध। अब इसे लगातार चलाते हुए मीडियम फ्लेम पर ही सात से आठ मिनट तक पका लेंगे और इसे हमने लगभग सात से आठ मिनट तक पका लिया है। और अब हम गैस बंद कर देते हैं और गैस बंद करने के बाद भी एक मिनट तक इसे ऐसे ही चलाते रहेंगे और एक मिनट के बाद हम इसे कढ़ाई में इस तरह से फैला देंगे और अच्छी तरह से ठंडा होने देंगे। और ये मिक्सचर अच्छी तरह से ठंडा हो चुका है तो इसे इस तरह से इकट्ठा कर लेते हैं। अब हम इसका थोड़ा-थोड़ा सा पार्ट लेकर इसके छोटे-छोटे से प्यारे से लड्डू तैयार कर लेंगे। तो ये खूबसूरत सा लड्डू हमारा तैयार है। इसी तरह से बाकी के लड्डू हम बना लेंगे।
अब हमने यहाँ पर सारे लड्डू बना लिए हैं और इसे बादाम से गार्निश कर देते हैं। आप अपने मनपसंद किसी भी ड्राई फ्रूट्स के साथ इसे गार्निश कर सकते हैं। और अब मैं आपको एक तोड़कर दिखाती हूँ। तो देखिए ये कितना मॉइस्ट बना है, खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। I hope कि आपको आज की यह रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आई तो प्लीज़ लाइक शेयर करें। मिलते हैं एक न्यू वीडियो के साथ। Thank you.